नमस्कार, हमारे चैनल हिंदू रिच्वल्स में आपका स्वागत है मंगलवार के वरत से मनुष्च के समस्त दोष नश्ठ हो जाते हैं वरत के पूजन के समय लाल पुष्पक को चड़ावें और लाल वस्त्र धारन करें अंत में हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए तथा मंगलवार की कथा सुननी चाहिए कथा एक ब्रामबर दमपती के कोई संतान ना हुई थी जिसके कारण पती पत्नी दुखी थे वह ब्रामबर हनुमान जी की पूजा है तू वन में चला गया वह पूजा के साथ महावीर जी से एक पूत्र की कामना प्रकट किया करता था घर पर उसकी पत्नी मंगलवार व्रत पुत्र की प्राप्ती के लिए किया करती थी मंगल के दिन व्रत के अंत्य में भोजन बना कर हनुमान जी को भोग लगाने के बाद स्वयम भोजन ग्रहन करती थी एक बार कोई व्रत आ गया जिसके कारण ब्राहमडी भोजन न बना सकी तब हनुमान जी का भोग भी नहीं लगाया वह अपने मन में ऐसा प्रण करके सो गई कि अब अगले मंगलवार को हनुमान जी का भोग लगाकर अनगरहन करूंगे वह भुकी 856 दिन पड़ी रही मंगलवार के दिन तो उसे मुर्चा आ गई तब हनुमान जी उसकी लगन और निश्चा को देखकर प्रसंद हो गए उन्होंने उसे दर्शन दिये और कहें मैं तुमसे अती प्रसंद हूँ मैं तुमको एक सुन्दर बालग देता हूँ जो तेरी बहुत सेवा किया करेगा हनुमान जी मंगलवार को बाल रूप में दर्शन देकर अंतर ध्यान हो गए सुन्दर बालग पाकर ब्रामणी अती प्रसंद हुई ब्रामणी ने बालग का ना मंगल रखा कुछ समय पस्चात ब्रामण वन से लोटकर आया प्रसंद चित सुन्दर बालग घर में केड़ा करते देखकर वह ब्रामण पत्नी से बोला यह बालग कौन है पत्नी ने कहा मंगलवार के वरत से प्रसन हो हरुमान जी ने दर्शन दे मुझे बालक दिया है पत्नी की बात छल से भरी जानकर उसने सोचा यह कुल्टा व्याभी चारणी अपनी कलुष्ता चुपाने के लिए बात बना रही है एक दिन उसका पत्नी कुवे पर पानी भरने चला तो पत्नी ने कहा कि मंगल को भी साथ ले जाओ वो मंगल को साथ ले चला और उसको कुवे में डालकर वापिस पानी भर कर घर आया तो पत्नी ने पूछा कि मंगल कहा है तब ही मंगल मुस्कराता हुआ घर आ गया उसको देख ब्राह्मण आश्चरे चकीत हुआ रातरी में उसके पती से हनुमान जी ने स्वपने में कहा यह बालक मैंने दिया है तुम पत्नी को कूल्टा क्यूं कहते हो पती यह जानकर हर्शित हुआ फिर पती पत्नी मंगल का व्रत रख अपनी जीवन अनंद पूर्वक व रात होता है इसी प्रगार के अपडेट्स लेते रहने के लिए हमारे चैनल हिंदू रिचूर्स को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को क्लीक करना ना भूले धन्यवाद